सभी आंगनबाड़ी बहनों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसे कि आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं कि जो आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन अभी चल रहा है, उसके संचालन के समय में परिवर्तन कर दिया गया है। जी हाँ, icds विभाग की तरफ से एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन के संबंध में ये पत्र जारी किया गया है। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि जो आंगनबाड़ी केंद्र है वो कब से कब तक संचालन करना है। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि जो आंगनबाड़ी केंद्र अभी संचालन हो रहे हैं, जैसे कि सभी ज़िलों के डीएम के अनुसार जो आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन है वो कहीं-कहीं पे 9 बजे से लेके 1 बजे तक संचालन किया जा रहा है, तो कहीं-कहीं पे 7 बजे से लेके 11 बजे तक आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन किया जा रहा है। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सेविका सहायिका को आंगनबाड़ी केंद्रों पर कब उपस्थित होना है। जैसे कि ये जो नियम है वो आज से ही यानी 18 अप्रैल से ये नियम लागू होने वाला है। तो चलिए जानते हैं कि ये जो विभाग का पत्र है इसमें और भी क्या-क्या निर्देश दिए गए हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके सभी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे जो ये लेटर जारी हुआ है वो अठारह चार दो हज़ार बाईस यानी आज ही लेटर जारी हुआ है, जिसकी संचिका संख्या है सत्रह सौ इकतीस। इस लेटर को जारी करने वाले हैं अनुश्रवण पदाधिकारी icds निदेशालय सेवा में सभी जिला पदाधिकारी, यानी कि ये जो लेटर जारी किया गया है वो सभी जिला के डीएम को लेटर जारी किया गया है। जैसे कि आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन की जो पहले चल रहे थे उसमें यहाँ पे परिवर्तन किया गया है। देखिए यहाँ पे विषय देखेंगे आंगनबाड़ी केंद्र संचालन के समय में परिवर्तन के संबंध में, जैसे कि अब जो आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन है उसमें परिवर्तन कर दिया गया है। महाशय निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि ग्रीष्म ऋतु के आगमन होने के कारण आंगनबाड़ी केंद्र संचालन अवधि पूर्व निर्धारित समय तालिका के अनुसार अप्रैल 2022 से 31 अक्टूबर 2022 तक पूर्वाह्न साढ़े सात बजे से अपराह्न साढ़े ग्यारह बजे तक निर्धारित की जाती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन है वो कब से कब करना है, यानी कि साढ़े सात बजे से लेके साढ़े ग्यारह बजे तक आपको आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन करना है। और ये जो नियम है अप्रैल 2022 से 31 अक्टूबर 2022 तक यही जो नियम है वो रहने वाला है कि आपको आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन साढ़े सात बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक करना है। अतः अनुरोध है कि परिवर्तित समय एवं अवधि के अनुसार अपने जिला अंतर्गत सभी आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन सुनिश्चित कराया जाए। और इस प्रकार के देख सकते हैं कि ये जो लेटर है वो सभी जिला अंतर्गत सभी डीएम को ये आदेश दिया गया है कि आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन अब साढ़े सात बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक किया जाएगा। यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि जो icds के अनुसरण पदाधिकारी हैं उनका यहाँ पे सिग्नेचर दिया गया है। तो देखिए अब जो आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन है वो पूरे बिहार के आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को यही टाइम टेबल रहने वाला है।
और जैसे कि आपको बताते चले कि आंगनबाड़ी केंद्रों पे जो सहायिका है उनको सात बजे उपस्थित हो जाना है और जो सेविका है उनको सात बजकर चौदह मिनट तक, चौदह मिनट पर उनको अपना आंगनबाड़ी केंद्रों पे उपस्थित हो जाना है। जैसे कि आप लोग जांच में देख ही रहे हैं कि किस प्रकार से जांच चल रही है, तो आप लोगों को सौ समय जो ये टाइम दिया गया है उस पर आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन किया जाएगा और इतने समय पर आपको आंगनबाड़ी केंद्रों पर उपस्थित रहना है। उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।